आज हम बनाएंगे दिवाली स्पेशल बेसन के लड्डू। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसी रेसिपी को आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तोड़ के दिखा रहे हैं कितने दानेदार और कितने अच्छे लड्डू बनकर के तैयार हुए, बिल्कुल हलवाई स्टाइल जैसे बाज़ार से लाते हैं। बस यहाँ पर हमने देसी घी से बनाया है, तो घर के बने लड्डुओं की बात ही अलग है। तो आइए फ्रेंड्स रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं, बने रहे मेरे वीडियो में लास्ट तक। तो आइए फ्रेंड्स चलते हैं गैस की तरफ। गैस में हमने कढ़ाई रख दिया है। अब यहाँ पर हम 250 ग्राम पूरा घी नाप करके लेंगे, वो भी देसी घी, कोई मिलावट नहीं, बाज़ार जैसा बिल्कुल भी नहीं। वो लोग डालडा से बना देते हैं, रिफाइंड से, तो इसलिए बच्चे खा नहीं सकते हैं और खाते हैं तो बीमार पड़ जाते हैं। तो यहाँ पर घी को हम मेल्ट होने देंगे और यहाँ पर नाप करके मैंने 250 ग्राम घी लिया है। अब इसको हम अच्छी तरीके से गल जाने देंगे। जब हमारा घी गल जाएगा अच्छी तरीके से, तब हम इसमें ऐड करेंगे छान करके सफ़ा करके बेसन। तो यहाँ पर हमारा घी गल रहा, देखिए फ्रेंड्स, और मैंने लो फ्लेम मीडियम रखा है गैस का। तो घी हमारा पड़ चुका है पूरा 250 ग्राम देसी घी घर का है। अब यहाँ पर हम ले लेंगे बेसन। बेसन भी हमने पूरा नाप के 250 ग्राम लिया है तौल से। तो यहाँ पर मैंने पेवर बेसन लिया है जो घर में पीस के तैयार होता है चने दाल का, और हल्का दरदरा है। तो यहाँ पर अब हम बेसन को ऐड कर देंगे इस तरीके से। अब हम इसको चलाएंगे, इस तरीके से चलाते हुए बेसन को भूनना है। तो यहाँ पर मैंने बेसन को अच्छे से घी में मिक्स कर लिया है इस तरीके से। अब हम इसको क्या करेंगे कि यूं ही चलाते हुए पूरा 20 से 30 मिनट हमें इसको भूंज लेना है, जब तक हमारे बेसन से एक अच्छी सी खुशबू सौंधी सौंधी सी ना आने लगे। तो इसी तरीके से इसको चलाते हुए भून लेंगे। तो यहाँ पर अब हम ऐड कर देंगे 1 कप दूध, घर का दूध ऐड करना है। यहाँ पर 1 कप दूध ऐड करेंगे, पैकेट वाला दूध नहीं लेना है। इस तरीके से अब हम इसको 5 से 7 मिनट फिर भूनेंगे ताकि हमारे बेसन में बड़े बड़े दाने हो जाएं। अगर हम बेसन में दूध डालते हैं तो हमारे लड्डू भी पीले होंगे, अगर हम पानी डालेंगे तो वो लाल हो जाते हैं, जो कि देखने में अच्छे नहीं लगते। तो देखिए फ्रेंड्स कितने बेसन में बड़े बड़े दाने आ गए हैं, ये देखिए। तो यहाँ पर अब हम बेसन को क्या करेंगे कि दूसरे बर्तन में पलट लेंगे, ठंडा करेंगे। उसके बाद अब हम इसको दूसरे बर्तन में पलट लेंगे। ठंडा होने के लिए जिस बर्तन में हमें लड्डू बनाना है उसी में हम इसको पलट लेंगे इस तरीके से। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे, अच्छी तरीके से इसे ठंडा कर लेंगे। इस तरीके से चलाते हुए हमें इसे ठंडा कर लेना है। जब बेसन हमारा ठंडा पड़ गया है तो अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे पिसी हुई इलायची। इलायची मैंने 15 से 20 कूट करके उसका पाउडर तैयार कर लिया है। ये देखिए बेसन भी ठंडा है। अब इलायची पाउडर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा।
इस तरीके से इसको हम मिक्स करेंगे। यहाँ पर भूरा चीनी ले लेंगे। तो भूरा हमें यहाँ पर 250 ग्राम ही लेना है। तीनों चीज़ें 250-250 ग्राम है। तो यहाँ पर अब हम इस तरीके से अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब हम यहाँ पर लड्डू बनाना स्टार्ट कर लेंगे। इस तरीके से जल्दी जल्दी करके सारे लड्डू बना लेना है। बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं। दीपावली में स्पेशल मिठाई घर पर बना करके तैयार करें इस तरीके से। तो देखिए कितने अच्छे से मुझे कस कस के टाइट हाथों से लड्डू को बनाना है, ढीले हाथों से नहीं बनाना, नहीं लड्डू वो बाज़ार वाले खुल जाते हैं इसी तरीके में। तो ये देखिए एक लड्डू बन कर के तैयार, अब हम सारे बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे लड्डू बन कर के तैयार हैं और ऊपर से मैंने इनमें पिस्ता रख दिया है, तो देखने में और भी सुंदर लग रहे हैं। अब हम इसको तोड़ के दिखा रहे हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे से टूटा है और अभी गर्म है लड्डू, जब ठंडे हो जाएंगे तो और भी अच्छे से ये दानेदार टूट करके बिखर जाएंगे। तो ये देखिए लड्डू में हमें दूध मिलाने से क्या होता है कि फटते नहीं हैं। तो फ्रेंड मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।